हलो माइ डियर आपटी तो आज हम लोग नाशनल पार्टी किसे करते हैं और स्टेट पार्टी किसे करते हैं इसके बारे में डिसकस करेंगे वहत इजी है है एक बार आप इसे देख लें 100% आपको समय में आ जाएगी और क्लियर हो जाएगा कंप्लिट कंसेप्ट आपको किलियर हो जाएगी तो नाव विदाउट डियंग डिले तो लेट्स बी स्टार्ट डिसकस यह तो फर्स्ट पार्टी किसे कहते हैं क्या कंडिशन होनी चाहिए एक स्टेट पार्टी कहलाने के लिए इसके बारे में लोग डिसकस करेंगे बहुत ह है नौ लुक एट पाथी यहां पर देखें दो इसके बात की जा रही है एक परसेंटेज होती है जिसे लानी पड़ती है एकवाई करना पड़ता है ठीक उसी तरह जैसे आपको एक्जाम में पास होने के लिए क्या करना पड़ता है आउट अफंडेट हॉ मच परसेंट you have to secure minimum 33% ओके यह 100 100 मार्क्स में 33% आप यदि सिक्वर करते हो तो आप पास हो जाते हो तो इसी तरह से एक स्टेट पार्टी बनने के लिए या एक नाशनल पार्टी बनने के लिए एक परसेंटेज यहाँ पर दी गई है जिसको लाना स्टेट पार्टी के लिए यहां पर स्टेट पार्टी के लिए कितना परसेंट होना चाहिए 6% वोट आपको लाना है आनि उस पार्टी को लाना है मालों की प्जेपी है कोई भी पॉलिकर पार्टी करेगी यहां पर कणाव है कि वो जो पार्टी है यह सिक सबगद कहां पर लागी ना लाना मेरं.. जो भीदान सवा का चुनाऊ होता है। उस पार्टी को की सब्सक्राइब हुआ नहीं… टोटल वोट जितना हुआ उस एसेंबली इलेक्शन में उस टोटल वोट परसेंट में 6% लाना है पार्टी को वह एक स्टेट पार्टी कहलाती है एक्जामपल भी लेते हैं तो बिहार होने वाला है है यो भी वो एक ही पार्टी जंदापटी के तो भार्थी जंता-पार्टी यदि उस स्टेड्ट इलेक्शन में आनि बिहार में जो चुनाव हो रहा है इस चुनाव में यदि वो टोटल वोट का 6% वोट ले आती है तो यह पार्टी क्या कहलागी स्टेट पार्टी कहलाने के लाइख बन जाएगी और अब ऐसा नहीं कि पास 6% वोट आपने लिया आप स्टेट पार्टी हो है नई एक और कंडिशन है क्या कंडिशन है तो कंडिशन यह है कि उसे तूं सीट भी लाना होगा नहीं इस बिजएपी पार्टी से कोई भी दो विधायक जितना ज़रुरी है दो सीट लाना कंपरसरी है याने कि दो विधाय जितना चाहिए तो ये दो कंडिशन यहाँ पर दी गई है टोटल 6% वोट लाना होगा और साथी साथ दो विधाय भी जितना होगा याने कि स्टेट इसम्बली में दो सीट आपको एक्वाइर करना होगा तब ये स्टेट पार्टी कहलाएगी कोई भी कंफूजन होगा आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे उसका जवाब मिलेगा तो स्टेट पार्टी क्लेर हो चुकी है नेक्स्ट विस सीदव नैशनल पार्टी तो यहाँ पर एक कॉमन सी चीज़ है कॉमन बता रहा हूँ क्या कॉमन है यह 6% वाली बात तो यह 6% यहाँ भी कॉमन है यानि यहाँ पर भी 6% वोट पार्टी को लानी होगी बट डिफरेंट क्या है डिफरेंट क्या है कि यहाँ पर कौन सा चुनाव में लाना होगा लोग सभा इलेक्शन में लाना होगा यहां पर क्या थी इस्टेट इसंबली का जो इलेक्शन होता है जहां विधायक का चुना होता है मुखमंत्री का चुना होता है तो वहां पर ठीक है लेकिन यहां पर क्या है पूरे कंट्री में जब लोग सभा का चुना होता है जहां पर शांसत को चुना जाता है इसके बाद लोग प्राइम मिनिस्टर को चुनते हैं लोग मतलब करने मतलब वो लोग पार्टी के लोग चुनेंगे तो यहां पर क्या है कि लोग सभा के एलेक्शन में टोटल कंट्री में जितना लोग सभा के एलेक्शन हुआ वहां पर आपको 6% वोट लानी होगी यदि आपकी पार्टी है तो आपको भी लाना होगा तो यहां पर जिस पार्टी को 6% वोट मिलता है लोग सभा के एलेक्शन में वह क्या का लागी नैशनल नहीं लिए पाती है लोग सभाई एलेक्शन में तो क्या नहीं कहलागी कहलाएगी दूसरा रास्ता इस रास्ते से नहीं जा पाएं चलो नेक्स रास्ता भी है ना दूसरे रास्ते से के सकेंड के से सटेanking यह है कि यहां तो कि यहां चार सकती है विए और सकती है रफी जीएक मत्य परदेश है यहां चार स्टेट में बिधान सुवा चुना हुआ तो यह चारो स्टेट में एक पर्टी को six percent vote लाना होगा छारो स्टे में फोट लाती है कोई भी पार्टी तो भी रिग्त कह लाने लास्ट कंडिशन क्या है जैसे यहां पर इस्टेश एसेड एसेड्ली में तू सीट्स लाना जरूरी था अनि दो विद्धाय को जीतना जरूरी था तो यहां पर भी क्या है एहां पर भी मैड एल लोग सभा इलेक्षन में फोर शीट्स लाना होगा चुंकि हो पार्टी के चार MP, Member of Parliament, चार MP जीतना होगा, तो यह थे condition, यह condition यदि fulfill होता है, दोनों में से एक या और साथ में इसको भी करना है, तो वह पार्टी, National Party कहलाएगी, I think it is now clear, कोई भी doubt नहीं होगा, यदि कोई doubt होगा, comment box में करेंगे, comment करेंगे आप लो, ओके, आई बास समझ में, ओके, now thanks for watching video, have a nice day.